नमो नारे, नमो नारे, ये गो माताव वंदे मातरुमा भर्ति कुप्रणाम और हिर्दैशे ओम्शाम्शानिक चलाए प्रधर्शकार मित्रों शाथियों मुश्किले कमजोज पड़ जाती हैं जब वो आपको मजबूत पाती हैं और एक बात क्याना चाता हूँ, आप कब मजबूत रहेंगे, जब आपका लक्स किलियर हो और मुश्कराते रहो, जो मुश्कराते हैं, उनकी मुश्किले कमजोर पड़ जाती हैं साथियों, ओम नमो नारे, शाम्पाउन राष्ट को सनी जैनती महत्षव की हर्तिक सुटकाम सिरी सनिधाम, सनी तिर्च, हतोला, पते पूरवेरी में आपका श्वागत है, करीशनी भगवान की दास्तन, पूजन, तेलाविशेक, शंपून, कश्टों से सुटकारा, मित्रों शाथियों, बारक बारा राष्टियों के लिए जून 24-24 का महिना कैसा रहेगा, आपके साम और जून अपने आपमें अदभुद है, क्यों जून के महिने में, देवादी देव, सनीदेव की सनीजैन्ति है, वठ शाउत्री वर्त है, गंगा दसरा है, निलिजला एकादसी है, और चार ग्रों का विश्वरासी में मेल, और जून महिन देवादी देव, सनीदेव, जिवन में परिशानियां आएगी या दूर होगी तकलिपे कामकाज कारवार नौकल में उपलबदी मिलेगी या उल्जनों का सामना करना पड़ेगा कैसा रहेगा आपका निजी जिवन परिवार के लोग साथ रहेंगे या पारवरिक परिशानियों का सामना करना पड़ेगा या रहेगी उठापटक वेवसाय में मिलेगी सांदार स्रफलता या फिर है संगर इन सब का लेखा जो को लेकर मैं आपके सामने हूँ जून 2024 का महिना बारा के बारा राश्यों के लिए नक्षदर गर्णाओं के इसाब से क्या संकिर दे रहा है जून 2024 आपके लिए नक्षदर गर्णाओं के माद्यम से क्या कुछ लिकर आने वाला है थोड़ा सा गर्णक्षदर को देख ले थे जून 2024 में जून 2024 के पहले दिन यानि एक जून को मंगल देव अपनी मूल त्रिकॉन डासी में प्रवेश करेंगे 12 जून को शुक्रदेव का संचरण मिथून डासी में होगा 14 जून को बुद्देव स्वारासी मिथून में संचरण करेंगे और 15 जून को सुर्य देव मिथून डासी में प्रवेश करेंगे 29 जून को बुद्देव करकरासी में संचरण करेंगे और 29 जून को सनिदेव अपनी मूलत्र कौन राशी कुम में वक्री हो जून के महिने में सूर्य देव, बुद्ध देव, शुकर देव और ब्रश्पति देव के सयोंग से चतरगुरी योग विर्ष्टवराशी में बनना है इस चतरगुरी योग का क्या प्रभाव पड़ेगा आपके उपर और इस प्रभाव के प्रतिकूल जो समश्याएं होगी उससे बचने का क्या उपाए है सब कुछ लेकर आया हूँ जून के इस बारा राशी के वीडियों है कैसे बदल सकते हैं आप अपने जिवन की दसा और अपने दस्टी कौन को कि आने वाले हैं शनिदेव की शनिजैनिया मित्रो मेरे आराद्ये धरम करम गतिज्यान भक्ति की दाता शनिदेव का सनी जैनती है और सनी जैनती के पावन पर उपर यदि केरियर करोबार नौकरी वेवेशाई में कही कोई प्रेशानी है तो सिरी सनी भागवान के दर्शन पूजन तेला भिशेक शंपाउं कर्शन शुद्गार बलगा एक बात कहना चाहता हूँ श्यून 2,024 देवादी देव सनी देव का जनम देवस है और सनी जैनती के सिसे महापर उपर अदभूद अदभूद पूजा सीरी सनी धाम सनी तीरिस असोला फतेपूर वेरी में है चतरपूर मंदिर से मातर चाल केरोमेड रागे असोला और फतेपूर वेरी की पावन तो भैसे मुक्ति सनिदेव करते हैं है दर्द आपके पास दवात सनिदेव है और है समश्या आपके पास समाधान सनिदेव है 6.7.24 सनिदेन्टी कि पावन परपर पधार यह सिरी सनिधाम सनि 3.4.16 पृप्रबेर में और करिये प्रभु की दर्शन के आपका कल्यान बहुत कुछ बताऊंगा जून के इस वीडियो में 12 के 12 राश्यों के लिए बहुत कुछ बताऊंगा लेकिन ध्यान रखेगा करमों में शुधिकरन करमों में विश्वाष चैनि देव का यही संदेश होता है कि अपनी करमों मे बतावि इस मंत्तर का जाब करों जीवन खुशें उपरा रहेगा जूद्यात्स है सनि और察 français के दाता है सनि करमें ग्रुकभ काई देव के लिए जून मेहने में 12 राश्यों के लिए उपायों का खजाना लेका आया हूं वीडियो को ध्यान से देखेगा जीमन खुश्यों से भाज जाएगा मित्रशाथ्यों संपून ग्रह योगायों के हिसाब से मैं आपको बताने जा रहा हूं क्योंकि चतुर्ग्री योग विश्वराशी में है और जिस तरह की ग्रह योगायों और गणनाएं हैं इन उपायों की आपको आश्चक्ता पड़ेगी मैं राषक भ्हवित नहीं करता हूं लेकिन मैं हमेंसे कहता हूं prevention better than God मैं प्रजापता बिर्मान हूँ हतेली मेर्सर सुन नहीं हो गाता हूँ और नहीं कभी दावा करता हूँ आप मेरी बात को स्विकार करें मैं अपने अनभाव को लेके आ रहा हूँ अपने राश्वाश्यों के लिए और जून का महिला अप आपके लिए बड़ा ही उपयोगी रहे इसके लिए बहुत उपाई लेकाए हो प्रतेक राश्यों का अलग-अलग लेकिन मैं एक बात कहना चाहूँगा चतुरगरी योग है विर्शवराश्य में सनातन मजबूत हो राश्च मजबूत हो राश्ट हित में राश्टवास्यों को शोचना होगा और विश्वराश्यों में जब जब ब्रश्पते देव आये है दुरगटनाओं का संकेत मैदनी जोतिस देती है ये दुरगटनाएं नहीं हो तो मनाईए सनी देव को क्यों सनी देव की जनम जैंती है 6 जून 24-24 को कैसे मनाए सनी देव को आप सब के लिए में उपायों का खाजाना भी लेकर पर लेकिन मैं एक बात याद दिलाओंगा आपको कि यह जो राशिपल है ने यह राशिपल आपकी संदर राशी आपकी नाम राशी आपके लगन सब सारी विदियों को मैं ध्यान में रखकर लिख रहा हूँ और राशिपल महिलाओं के लिए भी है पुर्सों के लिए भी है बुजरगों के लिए और बच्चों के लिए सब के लिए राशिपल है राशवाशियों 6 जून को सनी जेनती महस्तोव है और 6 जून की पुर्शंध्या पर अदभुद सनी देव का अनुष्ठान करने जा रहा हूँ रुद्रा अभिशेक करने जा रहा हूँ राशवाशियों आप इस रुद्रा अभिशेक में और सनी तेला अभिशेक में भाग लेना चाते हैं तो नीचे नंबर आ रहे हैं इन नंबर पर संपर करके आप अब शेक शनी देव की अनुष्ठान का हिस्सा बंसे मित्रों शाथियों 6 जून को शनी जेनती है और उसकी पुर्शंध्या यानि 5 जून 2024 रातरी 12 बजे शंक्रों हजारों संतों के साथ मैं प्रभु की महा आरती करूँगा मैं राश्य से निवेदन करता हूँ कि इस आरती के दर्सन मात्र से आपका कल्यान होगा पदारिशनी धाम और करिए इस आरती का दर्सन का आपका कल्यान होगा ना मना रहे हैं अब मैं सबसे पहले बहचकर की पहली राचिय मैस्राशी, मैस्राशी की चर्चा करूँगा कि जून 2024 नक्षत गर्णाओं के आदायर पर राशिफल का क्या संकेट दे रहे हैं मैस्राशी की अदुपती मंगल देव है मैस्राशी हमेसा अग्रेस्टन में रहती मेशरासी के वेति उतेजने के साथ कारियों को जल्दबाजी में पूरा करना चाता है मेशरासी के लोग बहुत इस्पष्ठ होते है उनका लक्ष किलियर होता है इस्पष्ठ वादी मेशरासी के लोग होते है सीधा सभाव है, सीधा चलना पसंद करते है किसी से आधिन देना मेश्रासिक की सभाव में नहीं है अगनी प्रत्ततु प्रधान रासी है स्वतंतर विचारदा है मौलिकता का समर्थन करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है सभाव बहुत प्रेमिय होता है उन्हें स्वार्थ से ग्रणा होती है इसलिए वो अग्रेशन करते है इने सहयोग्यों से काम लेने के लिए अध्भूत समता रखते हैं और हमेशा चोकन और सचेत रहते हैं कार ये कोई भी हो ध्यान इनका सब्तरकता पर सचेत रहते हमेशा हां जिद्धी सभाव है और ये लोग जब तक अपने गल्ती को स्विकार नहीं करते तब तक इनको अची होते हैं मेश राशियों में शूरिय बल्वान होता है और ब्रश्पति देव भी या सुफल प्रदान करते हैं लेकिन मैंने देखा जो शक्ति इनके अंदर है जो उत्सार उमंग इनके अंदर रहता है इसका सई फाइदा नहीं उठा पाते उप्यों की ज़्यादा द दामन के क्या सट स्वतंत्र प्रवृत् है जिद इनके अंदर है यह स्वीकार करना कई बार तकलिप दाइग होता है और यह श्वीकार करने के सुरीदेव महा के आरब में विश्पत राशी दूसरे भाव बुद्देव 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 शुकर्देव के साथ संचरण करेंगे। बारा जुन को शुकर्देव मिथून राशी दूसरे भाव में संचरण करेंगे। गरनाओं का यह है। अब सबसे पहले इन गरनाओं के हिसाब से मोटा मोटा जो है वो नजर आ रहा है कि जुन दोहजार चौबिस में सरासी वालों के लिए बेहतर प्रणामों का शंकित मिलना है। चाहिए वो कामकाज हो, चाहिए कारोबार हो, चाहिए नोकरी हो, समाज हो, परिवार हो, नीजी जीवन हो। यह महिना पूंगता उनके अनकूल प्रणामों से भरा रहेगा। आप युवा है, विद्यारती है, केरियर, कामकाज, कारोबार, नोकरी, शिक्षा के दर्श्कों से सफलता मिलेगी। हाँ, थोड़ी सी महनत है, थोड़ा सा संगर से और थोड़ा सा अग्रेशन पर काबू रखेंगे, तो सफलता से कोई रोक नहीं सेका। और बिना महनत कुछ मिलता भी नहीं भाई, इस बात कभी ध्यान लखेंगे। धन प्राप्ति के अच्छे योगे, अचानक धन प्राप्ति के योग बनेंगे, मा की उतराद में, प्राकर्म में बड़ोतर होगी, भागी में ब्रदी होगी, पिता का स्वयोग प्राप्त होगा, वेपार और नौकरे के छेतर में अच्छा लाब मिलना है, जिवन साती से मारे को बादेत नहीं कर पाएगा बस आप अपने उपर आलेशी प्रमाद को हवी नहीं होने दे और बिना वज़े की समश्यों को हवा नहीं दे और अगरेशन नहीं करें तो यह महिना आपके लिए उत्तम रहेगा ये था मोटा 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 के कैसा रहेगा जून 2024 मेशराशी वालों चली थोड़े से आगे बढ़तें अब मेशराशी वालों के लिए काम काज़ें कारुबार नोकरी वविशा है शिक्षा परिवार समाज स्वास्थे के हिसाब से कैसा रहेगा 2024 अब विस्तार से जानते हैं और सक्षे पहले में युवा और विद्यार्तियों के लिए जून का महिना मनों को शफलता का संके दे रहा है मैं इस राशी वालों के लिए पंचमे शुर्य देव का बुद्देव शुकर देव और ब्रश्पत देव के साथ दूसरे भाव में विराजना इस बात का संके दे रहा है इस महिने कामकाज कारुबार्ट केरियर और शिक्षा के स्फलता के लिए महनत और परिश्म का पूर्ण फल मिलेगा थोड़ी सी महनत आपको करनी पड़ेगी पढ़ाय में रूची बढ़ेगी आतनबल बढ़ेगा छटे और तीसरे भाव के आजपती बुद्देव का बु इंडिस्ट्री में है या सेना में है या तकनी की चितर में या ऊर्ड़ा की चितर में है समय पूर्टा लाब और शपलता का संकीर दे रहा है इदि आप मेडिकल में हैं लो में हैं मेनेजमेंट में हैं युवाओं के लिए अच्छे आउसर मिलेगी शिट्षा के चितर में अच्छा मोका मिलेगा कारबार नोकरी आर्तिक दिश्रासी के युवाओं को अच्छा अच में यूति नमभाव के समय ब्रश्पत देगा दूसरी और शप्तों भाव के समय शुक्र देवजद धनभाव में संचन कामकाज कारिबार में लाब और शपलता के पूर्ण अच्छे अच्छ अश्वर देगा आर्तिक पक्स तो युवाओं के लिए पूर्णता समय उनके लाब और शपलता का अच्छा योग है चाहे वो केरियर हो चाहे शिक्षा का अच्छे तर शपलता में थोड़ा सा करोध कम करें नीजी रिस्तों में आकर्मक नहीं है रिस्ते दिल से निभाए दिमाक से नहीं तो बहुत अच्छा रेगा यह था युवाओं और विद्यार पूर्ण फल मिलेगा और वैशाय नौकरी में किये प्रयासार तक्सीद होगी आर्तिक दिश्टिकों से महिना लाब अवश्य देगा नौकरी बालों को ले महिना पूर्ण लाब का संकेदिर मनोब लाशाव की पूर्ति होगी मनोवान सितिकारिय बनेगी कार इस्तल पर संदेव आपके दसमेश होकर लाब भाव में अपनी मूल्त्र का उंदाशी कुम में संचरन करें उनतिक जून को वक्री होंगी सपलता के अच्छे मोके में कामकाजी का अच्छे अवसर मिलें देश विद्वसिर कारोबारी शमद मनें धहरी और स्वयम से काम करें उनतिक अ मोका मिलेगा वैविशाय में लाप शुरतों में वर्दी होगी भूमी भवन की प्राप्ति का प्रबल योग है शुक और शौभा के में वर्दी होगी कपड़े के वैविशाय इंटेरे डिजाइनिंग कंस्ट्रक्शन वान सेल परतेज मेरी बीरो शौंदरी प्रसादन क्राइशन और जबाजन पर का बूरतनाativa पारवारी दस्टेकों से महीना नकुल हेगा कुटमभाव के सुकुरदेव कुटमभा में संच्रन करे शानी बुद्भय की भी में संच्रन करेशन करें wreckieran परिवार में खुशियों का बाता बन रहे गा परिवार का साथ मिलेगा कारिवार ४ी रूप सपलता कि मिदे बचना हो और मर्यादित भासा का प्रियोग नहीं करें बिना करण पारवारी कल्ये की संभावना नजरारी बिना कारण खाली आपकी भासा की वज़े से अपनी भासा को अच्छा रखेंगे तो अच्छा रहेगा निजी समय में एहंकार के कारण नुक्सान हो सकता है इसे बचना चाहिए स्वास्ते की बात करूं तो जून का मैना स्वास्ते के दर्शकों से थोड़ा कम जोर नजर आ रहा है जून में छटे भाव के सवमी बुद्देव का सूरी देव के साथ दूसरे भाव में संचन रहु देव की बार्वे भाव में उपसती लगने इस मंगल देव पर शनी देव की तीसी दर्शकी प्रभाव से सारलिक तकलिफ हो सकती है बासी और गरिष्ट भोजन नहीं करें देनिक दिंचरियान एमेट रखें ठंडी चीजों का सेवन ज्यादा करें फ्रीज की नहीं ठंडी चीजे पेट में गर्मी अपच गैस की सिकायच से बचना चाहिए घर के विर्द व्यक्तियों की स्वास्तियों की प्रती साथानी बतना बहुत जरूरी है चिकसा में कोई अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि सूरी देव बुद्द देव शुकर देव ब्रश्पत देव की सयोंग सी जो बनने वाला चतुरी योग है वह आप पर कैसा प्रभाव डालेगा में सराशी वाले जातक इस मेने अपने धन को किसी निवेश में लगा सकते हैं बैंक पुरुगरी योग दूसरे भाव में बंदा है और शफलता में लेगा लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि वानी पर सेम रखे बासा की सालिंता का परचे देंगे तो और अधिक सपलता में लेगा मित्रों शात्यों मेरे आराध्य का अधुद दिन है छे जून दोहजार चौवि हर रोज इस मंत्र की तीन माला साड़े तीन से साड़े चार बजे के बीच में शुबह कर देएगा और जब आप जाप कर ले उसके बाद सरदानुशा शकर और तिल चीटियों को डाल देंगे तो कामकाच कारबार नौकरी में सफलता मिलेगी मित्रों शात्यों मेरी जीमन शाड़े साथी हो शाए मात असाओ चाहिए पदारिये सिरी सनी धाम के इस अद्भूत करें चितर में और करी सनी भागवान के दर्सन पोजन तेलावी से कर्ष्ण से शुटकारा मिलेगा एक बात और क्याना चाहता है च्छे जून को सनी जैनती मास्तों है तेज मैसे लेकर छे जूनतर निरंतर छे पाथ दासरत कर सनी इस तुरत का ब्रह्मूर्थ में करना केरियर और कारोबार्शन मंदी शंपोन परिशांचे शुटकारा दिलाएगा सनी जैनती के पावन पर पर अपने घर में चौमू का सश्रों का तेल का दिपक जलाई और चौमू का सुद्ध देशी घी का दिपक जलाई लगातार लगातार ये दिपक अखन जलते रहे सनी देव की जैनती पर सुबे से लेकर रातिया और उस दिन अपने घर में ओम हम प मिलेगी आठी नोकली में सफलता मिलेगी एक बात और कहाओं न को कानूनी मसले हो नोकली में परइसानी दहुँशन के भावन-पर-पर जबी जढlogo बाद तिला भी से करने के बाद बरगत के पेड़ के नीचे गाई का कच्छा दूठ चढ़ाना और उस मिठी से तिले करना बढ़ा अध्यूद रहेगा तो यह था मिश रासी वालों के लिए सनी जहनते के इस पावन पर को मेरी और पुना इरदय से एक बार राश्ट्र मेरा करिया दर्शन के सनीदेव की किरपाबर से अधार पर नभय नभ्रम नभ्रांती नभीबाद ने तरक शकिन ओपनिन का अधिकार आपका था आपका हैर आपी का रहेगा मानून मानून आपकी मिया आंकलन मेरा था मेरी से कोई भूल हो गई दोनों हाद जोड़ के चमा मांग करता है कि हजारों शकुर्ण बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना समपून जीवन दिया और यह मेरा शौक था मेरी राष्ट की धरावर थी और यह करना मेरा करते और करम था मैं आपको किसी वजय से नहीं सुना रहा हूं बस खाली बता रहा हूं कि यह मेरा जी गोश्यवा में अपना जीवन इस राष्ट के साथ लगाया है वरत्मान प्रस्तियां आर्थिक दस्ट कौन से मेरी अनकूल नहीं है धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजी नहीं पहले भी कभी नहीं मांग अब भी मैं नहीं कहा रहा हूं और यह मेरा इंकार न रही है कि सनिधान गोश्याला की गाएं तुखी नहीं रहे इसके लिए मुझे आपका स्वयोग चाहिए और स्वयोग के लिए मैं श्यूम आपके साथ खड़ा हूं आपकी समश्याओं के समधान के लिए भई आप अपनी जन्मकूली का अवलोकन कराना चाहते हैं आप उसी चीजों की जानकारी चाहिए तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा पूरिय Сाल खड़ा रहूँगा जब तक जीओंगा तब तक खड़ा रहूँगा नंबर आ रहा हैं इन नंबरों पर शंपर करी हैं आप मेरे से बात करी लेकिन इसकी यह वज मैं गाएं के लिए च जाषा आपसे प्यार करतायाятी महाराज एक बार निवधन करें, तो मैं दान नहीं मांग बहुए है, मेर्ा राज शरूपं करायाँ ब करें आपके नियूसाद कि परिश्रम करूँगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों की लिए चाहरे की वेबस्ता करें, सनी भगवान आपकी रिक्षा करें और आपका जीवन सदा खुश्यों से भरा रहेगा ऐसा मेरा नीवेद है और वे लोग जो शक्षम है शामर्थेवान है और जिने दाती महराज के जोती से समधान की आवश्यक्ता नहीं तो उनको मेरा प्रणाम क्योंकि बहुत से लोगों क याद रखूंगा मित्रों समय ऐसा है कि मेरी प्रस्ति आर्तिक दस्टिकौन से अनकोर संकेत नहीं दे रही है इसलिए मैंने राष्ट कहा कि सनिधान गोशाला में परिशानी नहीं चाहिए सरकार स्रकार कर रही है अपनी शिमाओं में रहते हैं जो सरकार करते हैं लेकिन उ सभी का धन्यवाद देते हुए हिरदय से पुने एक बार निवेदन करना जाता है कि आपको लगता है कि दाति महाराज के साथ सनिधान गोशाला में खड़ा रहना है नंबर है ज़रुर स्वयोकर है पेरा कोई दवाव नहीं है प्रातरा थी आउम नमोन आरायन आउम नमोन झाल झाल